देश भर में आज से छठ का पर्व शुरू हो गया है। छठ के इस मौके पर श्रद्धालु बड़ी तादाद में यमुना में डुबकी लगाते हैं, लेकिन यमुना का जो पानी है वो बेहद ही खतरनाक रासायनिक तत्वों से भरा हुआ है। इस पानी में डुबकी लगाने से आपकी सेहत किस तरीके से खराब हो सकती है, इस पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ डॉक्टर दीपाली भारद्वाज है। देख रहे हैं कि यमुना का पानी तो ऐसा है कि आप उससे कपड़े तक नहीं धो सकते, लेकिन छठ है, लोगों की आस्था है, तो लोग यमुना में डुबकी भी लगाएंगे और वहाँ पर काफ़ी वक्त भी बिताते हैं वो लोग खड़े होकर। तो ऐसे में उस पानी के टच में आना कितना खतरनाक हो सकता है और क्या-क्या बीमारियाँ वो दे सकता है?
देखिए, बीमारियाँ तो अनगिनत दे सकता है, ये दुख की बात है। हम लोग जो ब्राह्मण कम्युनिटी है और हम इस Chhath Puja में बहुत घंटों के लिए खड़े रहते हैं, मगर हम लोग बाकी समय उस पानी का ध्यान नहीं रखते और उसकी क्लीनलीनेस में नहीं ध्यान देते। तो ये जो स्टैगनेटिंग खड़ा हुआ पानी है, जो छठ के लिए कुछ जगहों पे पूल्स भी बना रहे हैं, वहाँ पे भी लोग खड़े रहेंगे पानी में, तो लेजिनेला जैसी खतरनाक बीमारियाँ जो आगे चल के लंग्स को ख़राब कर सकती हैं, ट्यूबरकुलोसिस, स्किन का टीबी, लंग्स, या जैसे हम सुन, सुनते हैं किसी की हड्डी में टीबी आ गया, तो वो इसी तरह के पानी में खड़े होने से आता है। तरह तरह की स्किन इन्फेक्शंस आ गई हैं, निशान और कालापन और एलर्जीज तो बहुत ही छोटी और मामूली चीज़ है जो बहुत कॉमनली देखी जाती है, मगर इससे बचने के लिए हम कुछ चीज़ें ज़रूर कर सकते हैं जो हम सबको करनी चाहिए जो Chhath Puja को सेलिब्रेट कर रहे हैं। जैसे कि पोटेशियम वाला पानी, जो गुलाबी पानी हम लोग पहले एटीज़ में देखा करते थे जब लोगों के घर में एक्वागार्ड जैसी चीज़ें नहीं थी, जिसमें K M N O four potassium permanganate के क्रिस्टल डाल के पानी को हल्का गुलाबी किया जाता है, जिससे नैसेंट ऑक्सीजन, मतलब सबसे अच्छे फॉर्म का ऑक्सीजन रिलीज होता है और वो पानी को बिल्कुल साफ कर देता है, सारे बैक्टीरिया, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, फंगस सबको मार देता है। तो हमें कोशिश ये करना चाहिए कि उस छठ के पानी से जैसे ही हम खड़ के निकले हैं तो सबके पास अपना जो पानी हो उसके अंदर पोटेशियम के क्रिस्टल डालें और उस गुलाबी पानी को जहाँ जहाँ शरीर पे हमारा यमुना जी का पानी आया है वो उसको हम उस पर डाल दें। या आप अपने घर पे के पास भी जिस भी पॉइंट में आप Chhath Puja कर रहे हैं तो उसके बाद गुलाबी पानी अपने शरीर पे डालें ताकि वो एक कोट बना दे नैसेंट ऑक्सीजन की। ये
मतलब ये नहा, यमुना में नहाने, डुबकी लगाने से पहले या लगाने के बाद?
देखिए, एज अ डॉक्टर तो हम कहेंगे लगाने के पहले और बाद दोनों ही, क्योंकि बहुत आ, लोग भी होते हैं जिनको इन्फेक्शंस होती है। जैसे अगर कोई एचआईवी या टीबी का इन्फेक्शन का मरीज़ पानी में खड़ा हो और कोई दूसरा इंसान खड़ा हो जिसको इन्फेक्शन नहीं है, तो उससे दूसरे को इन्फेक्शन बहुत जल्दी आ सकती है। और हम लोगों पे रोक टोक नहीं कर सकते कि कौन जाए और कौन नहीं जाए, ये तो सबकी श्रद्धा पे है। तो आइडियली तो एक तरह से शायद सरकार भी ऐसा कर सकती है कि वहीं पे ही कुछ मिनी सिस्टम बना हो कि सब लोग उस गुलाबी पानी, जैसे गुरुद्वारे में होता है कि गुलाबी पानी के बाद ही आप जाते हैं। आपने देखा होगा ताल कटोरा वगैरह जो गवर्नमेंट एडेड स्विमिंग पूल्स हैं, सब में गुलाबी पानी का सिस्टम इसीलिए होता है ताकि एक से दूसरे को इन्फेक्शन ना पहुंचे।
हम देख रहे हैं कि यमुना में बहुत सारा इंडस्ट्रियल वेस्ट भी आता है, ये इंडस्ट्रियल वेस्ट कैसे बीमार कर सकता है?
इस इंडस्ट्रियल वेस्ट से हम बीमारियां देखते हैं जैसे कि कैंसर्स, लेड, क्रोमियम, ऐसी चीज़ें शरीर में जाती हैं जो हमने
पी, पीने से या फिर उसमें नहाने से?
देखिए, बात एक ही है, पिया आपने तो वो लंग्स के में कैसे पहुंचेगा? आपके स्टमक से, खून से अब्जॉर्ब होके। अगर आप उसमें नहाए हैं तो भी तो कुछ पानी के कण हैं जो आपके शरीर में घुसेंगे। और अगर हमारी बॉडी की इम्यूनिटी कम है, जैसे कि जवान बच्चों में, यंगस्टर्स में और बुजुर्गों में, इन लोगों में शरीर की ताकत जो होती है लड़ने की वो थोड़ी कम होती है क्षमता, और उस इम्यूनिटी कम होने की वजह से उनमें ये पानी के lead, chromium, chemicals, heavy metals ये शरीर में ज़्यादा जल्दी अब्जॉर्ब हो जाते हैं और उनको अंदर पकड़ने की वजह से अल्जाइमर्स जैसी बीमारी, दिमाग पे असर पड़ना, कम याद रखना, ये सब ज़्यादा ऑफन देखा जाता है।
यहाँ पर डॉक्टर साफ-साफ ये बता रहे हैं कि यमुना के पानी में डुबकी लगाना किसी भी खतरे से खाली नहीं है और ऐसे में चूंकि ये आस्था का सवाल है तो जाहिर सी बात है कि लोग छठ के मौके पर यमुना में डुबकी लगाएंगे, लेकिन डॉक्टर ये सलाह दे रहे हैं कि डुबकी लगाने से पहले और लगाने के बाद साफ स्वच्छ पानी से एक बार आप जरूर नहा लें। कैमरामैन सूरवीर के साथ कुलदीप शर्मा, टोटल न्यूज़, दिल्ली।